धर के बाहर खेल रही चार बच्चीओं को कुरकुरे टाफी की लालच दे कर दो अधेड ग्योब को नेकि अश्लील हरकत मौहले में दहश्वत का माहुल जासी में घर के बाहर केल रही बच्चीयों को कुरकुरे टौफी देकर जाड़ियों में कपडे उतरवानी के बाद कुछ अधेर क्यूब को परशलील हरकत करने का मामला सामने आया है बच्चियों त्वारा घर पर शिकायत के बाद सभी बच्चियों के परीजनों ने महलावासियों के साथ पहुँच कर थारे में कारिवाई की मांग की है वही इस घटना से आसपास के लोकों में दहश्चत फैली हुई है और परीजनों त्वारा अपनी बच्चीओं को घर से नहीं निकलने दिया कया बुधवार को दोपहर के वक्त उनकी ग्यारा वर्षी बच्ची और पडोस की रहने वाली अन्य तीन बच्चियां जिनकी उम्रेट नौक से ग्यारा के बीच है खेल रही थी इसी वक्त पडोस में रहने वाले तीन युवग देकर पास के घने जंकल में ले गए और तीनों न उन बच्चीयों के कपड़े उतरवा कर छेडखानी वाशलील हरकते की जिससे घबरा कर उनकी बेटी ने शोर मचार दिया शोर सुनकर अप महले के काफी लोग वहां एकठा हो गए और दोनों को पकड़ लिया दोनों आरूपी बदमाश किस्म के अपराधी प्रवर्ती के ह इस कारण उनके पास तमंचा था जिसको दिखा कर वहां से फरार्फ हो गए थाने में शिकायत करने पहुंचे मोहले के महिला और पुरुषों में घटना को लेकर काफी आक्रोश था सभी जल्द से जल्द आरूपीयों को गिरफतार करने की मांग पर अडग गए वहीं काफ थाने आएं कि इसलिए आएं क्या हुआ इसलिए आए हमारी बच्ची इसकुल से आएं तो खेड नहीं थी उदार है तो जी आए दोनों जने गाड़ी पर बेठार के ले गाए एकदम से बुब बच्ची चिल लिया पर ही तो हम दो चार जनी दोड़के गाए तो भाग गया अब इसलिए पर आप ने प्रकरण सुग्यान में आया है यह क्या आप नहीं परेम नगड़ चेत्र का एक प्रकरण सुग्यान में आया है यह क्या मामला है? विवेचना की अग्रिम वैथाने का रवाही संबादित की जा रही है